रामलला सरकार श्री पुरुषोत्तम दास त्यागी जी ने रामकथा का वाचन किया। रामकथा से हर जीव की व्यथा दूर हो जाती है। संसार के सभी जीवों का मंगल रामकथा के श्रवण पान से ही हो जाएगा। रामलला सरकार के मुख से रामकथा सुनने के लिए नेता राज्यसभा सांसद कैलाश सोनी, नर्मदापुरम सांसद राव उदय प्रताप सिंह, देवेंद्र पटेल, गाडरवारा नगरपालिका अध्यक्ष शिवाकांत मिश्रा, साईखेड़ा नगर पंचायत अध्यक्ष प्रतिनिधि सचिन अग्रवाल एवं नेताओं एवं जनता सैकड़ों की संख्या में भक्त मौजूद रहे। रामकथा से पूरा वातावरण शुद्ध हो गया। रामकथा जीवन की जीने की कला सिखाती है। रामकथा से हमें शिक्षा भी मिलती है। राम की तरह अपने माता पिता गुरुजनों की भावनाओं को पूरा पूरा सम्मान करना चाहिए। कथा से हमें साहस और बुद्धि प्रत्येक कठिनाइयों का सामना करने की प्रेरणा मिलती है। प्रदेश में तेजी से सुर्खियों में आने वाले दिव्य संत आचार्य पुरुषोत्तम दास जी महाराज अयोध्या छोटी छावनी वाले, जो कि अनजान लोगों के मन की बात बताकर इस समय क्षेत्र में सुर्खियों में नजर आ रहे हैं। आम जनता ही नहीं, सांसद नेता रामलला सरकार के दरबार में हाजिरी लगाकर अपना राजनीतिक कैरियर जानने की जिज्ञासा को जानने के लिए रामलला सरकार के सामने एकत्रित हो रहे हैं। रामलला सरकार मन की बात बताकर नेताओं की और जनता की जिज्ञासा को शांत कर रहे हैं। ग्राम बिलहरा में भाजपा जिलाध्यक्ष इंजीनियर अभिलाष मिश्रा के नेतृत्व में श्री रामलला सरकार का भव्य स्वागत, वंदन, अभिनंदन एवं एक दिवसीय भजन संकीर्तन व दरबार आयोजित किया गया, जिसमें हजारों की संख्या में आम जनता ने शामिल होकर श्री रामलला सरकार के दर्शन कर आशीर्वाद प्राप्त किया। गाडरवारा से संजय गुप्ता की रिपोर्ट।